आज हम बात करने वाले हैं जीमेल आइडी का पासपोर्ट चेंज कैसे करें या फिर अपनी जीमेल आइडी का पासवर्ड चेंज कैसे करें तो इसके लिए गूगल प्ले स्टोर को आप अपने फोन में सबसे पहले ओपन करिए Google Play Store को open करने के बाद ऐसा interface आएगा Right side में उपर आपको गोल सा icon मिलेगा अपनी Gmail ID का profile photo या फिर logo इस पे click करिए Click करने के बाद Google account का option आएगा या फिर आएगा manage your Google account इस पे click करिए जैसे ही click करेंगे यहाँ पर आपको मिलेगा home button personal info data and privacy तो यहाँ पर personal info पे click करिए click करने के बाद नीचे scroll करिए और आपको एक password का option मिलेगा इस type से password वाले option पे click करिए अब उसके बाद यहाँ पर enter your password पे click करके अपनी Gmail ID का password एंटर करिए जो की आप फिलहाल में यूज कर रहे हैं उसके बाद next पे click करेंगे और आपके सामने next page आएगा इस type से अब उसके बाद new password पे click करके अब जो password आप set करेंगे वो यहाँ पर आप enter करिए अब यानि की अपनी Gmail ID का जो नया password आप set करेंगे वो password यहाँ पर enter करिए नया password create करने के बाद नीचे scroll करेंगे confirm new password पे click करिए अब उसके बाद यहाँ पर जो उपर आपने password एंटर किया है same नीचे enter करेंगे तो यहाँ पर हम type कर लेंगे same password जो की हमने नया बनाया है password create करने के बाद confirm करने के बाद change password पे click करिए उसके बाद देख सकते हैं password changed successfully तो इस type से password को change कर सकते हैं अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like करें और हमारे चैनल को subscribe जरूर करें